Hello traders, welcome back to the Roy Rox Traders. आज इस वीडियो में बात करेंगे ट्रेडर्स कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक जिस पे आप कल के सेशन में intraday ट्रेडिंग कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका भी परफॉर्मेंस जानेंगे, तो वीडियो पे आप पूरा बने रहें। और अगर अभी तक ट्रेडर्स हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहां भी जुड़े, आपको वहां लाइव मार्केट अपडेट और निफ्टी और बैंक निफ्टी का इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिलता है, जो कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो आप अभी जाके हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो सकते हैं। तो ट्रेडर्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम जान लेते हैं हमारा पेड इक्विटी ग्रुप के बारे में। तो ट्रेडर्स हमारा पेड इक्विटी ग्रुप है जिसमें हम आपको डेली तीन से चार कॉल देखने के लिए मिलता है, जिसमें आप देख सकते हैं आज का कॉल का हमारा परफॉर्मेंस था। तो जो हमारा फर्स्ट स्टॉक था पॉलीकेब बाजार की तरफ से, जो हमें तीन परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट देखने के लिए मिला है। और सोन एनर्जी में भी हमारा लेवल ट्रिगर हुआ था, जो कि हमारा डेढ़ परसेंट से भी ज़्यादा का प्रॉफिट देखने के लिए मिला है। यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेडर ने प्रॉफिट करके स्क्रीनशॉट दिया है, जो कि सोन एनर्जी में लगभग ये हमें चौंतीस सौ से ज़्यादा का प्रॉफिट करके दिया है। और यहाँ पे भी देख सकते हैं यहाँ सिक्स हंड्रेड से ज़्यादा का प्रॉफिट करके दिया है। और यहाँ पे भी आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं जो हमके लगभग इक्कीस सौ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट स्क्रीनशॉट करके दिया है। अगर ट्रेडर आप हमारा पेड इक्विटी ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आपको सिर्फ one double nine per month मिल रहा है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, आप अभी जाके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और ट्रेडर्स आप इसे लाइफ टाइम के लिए लेते हैं तो आपको इसमें डिस्काउंट ऑफर अभी चल रहा है, जो कि ये आज के लिए सिर्फ है सेवन डबल नाइन में ही आप लाइफ टाइम के लिए ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो व्हाट्सएप नंबर पे आप जाके कांटेक्ट कर सकते हैं। तो ट्रेडर्स तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं आज जो स्टॉक ट्रेड करने दिए थे उसका परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो आज का ट्रेडर्स हमारा फर्स्ट यूट्यूब स्टॉक था मारिको के तरफ से। इसमें ट्रेडर्स बहुत ही ज़्यादा गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिला, तो इसमें हमारा कोई सा लेवल ट्रिगर नहीं हुआ, तो ये स्टॉक हमारा आज का अवॉइड हो गया। तो आज का ट्रेडर्स हमारा सेकंड स्टॉक था बिरला सॉफ्ट की तरफ से। इसमें ट्रेडर्स देखे तो फर्स्ट में ये कैंडल में हमें एंट्री नहीं मिला था क्योंकि ये स्टॉक हमारा गैप ओपनिंग हुआ, तो इसमें हमारा लेवल डिटेल्स हुआ था इस कैंडल में, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और हमारा ये स्टॉक ने हाई बनाया लगभग सेवन डबल टू के पास, तो लगभग ये ट्रेडर्स हमारा सारा टारगेट अचीव करके दे दिया है। अगर ट्रेडर आप इसमें प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे कॉमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का ट्रेडर्स हमारा थर्ड स्टॉक था नमन इंडिया की तरफ से। इसमें भी ट्रेडर्स देखे तो इसमें हमें शॉर्ट सेल पोजीशन ट्रिगर देखने को मिला, जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्रेकडाउन दिखाया, जो कि हमारा ये लेवल ट्रिगर हुआ और ये दोनों टारगेट था, जबकि स्टॉक ने लो बनाया लगभग ये फोर डबल सिक्स के पास। तो इसमें ट्रेडर्स हमारा दोनों ही टारगेट बहुत आसानी से अचीव हो गया और ये स्टॉक हमारा जैकपॉट भी साबित हुआ। अगर ट्रेडर आप इसमें ट्रेड किए होंगे तो पक्का इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किए होंगे। अगर आप प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज का ट्रेडर्स हमारा फोर्थ स्टॉक था टीवीएस मोटर की तरफ से, जिसमें ट्रेडर्स हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिए थे और इसमें आज देख सकते हैं फर्स्ट कैंडल में ही बहुत ही ज़्यादा वॉल्यूम था। अगर आप ये ब्रेकआउट करने पे बाइंग पोजीशन बनाए होंगे तो देख सकते हैं ये स्टॉक ने आज लगभग ये तीन परसेंट से भी ज़्यादा का मूव दिया है। अगर ट्रेडर आप इसमें प्रॉफिट बुक किए होंगे तो नीचे जरूर कमेंट करके बताएं। तो अगर ट्रेडर्स आप लोग का हमारा एनालिसिस पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सपोर्ट कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें।
तो ट्रेडर्स अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कुछ बेहतरीन intraday स्टॉक जिसपे आप कल के सेशन में intraday ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो कल के लिए ट्रेडर्स हमारा फर्स्ट intraday स्टॉक हो जाएगा टाटा कंज्यूमर के प्रोडक्ट की तरफ से। इसको ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है, जो कि आप देख सकते हैं। ये पैटर्न आप कौन सा पैटर्न है आपको नीचे कमेंट करके बताना है। ट्रेडर इसमें टाटा कंज्यूमर में कौन सा पैटर्न फॉर्म हो रहा है तो आपको नीचे कमेंट करके जरूर बताना है। यहाँ पे देख सकते हैं एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हुआ है, जो कि ये मल्टीपल टाइम यहाँ रिटेस्ट कर चुका है और देख सकते हैं यहाँ पे आज कहीं ना कहीं ये इसमें वीकनेस देखने के लिए मिला है। अगर कल ये ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोज करता है तो एक शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं, जिसमें हमें एक अच्छा खासा मूव देखने के लिए मिल सकता है नीचे साइड की तरफ से। अगर ट्रेडर कल अगर चांस है अगर इसके नीचे ये ब्रेकडाउन करता है तब आपको कल शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1098 से नीचे। फर्स्ट टारगेट 1094 का रखेंगे, सेकेंड टारगेट 1090 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1102 का रखेंगे। अगर ट्रेडर इसके नीचे कल जाएगा तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चलना है। तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा फर्स्ट intraday स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए हमारा सेकेंड स्टॉक। कल के लिए ट्रेडर्स हमारा सेकेंड स्टॉक हो जाएगा पावर ग्रिड कॉर्प की तरफ से। इसको भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो इसमें भी एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हुआ। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन हुआ, जो कि ये मल्टीपल टाइम अटेम्प्ट कर चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट किया है, सेकेंड टाइम भी, सेकेंड टाइम रिटेस्ट किया, फिर ये थर्ड टाइम रिटेस्ट किया, फोर्थ टाइम, फिफ्थ टाइम और सिक्स टाइम। ये जो ट्रेडर्स मल्टीपल टाइम जो है ये ट्रेंड लाइन को मल्टीपल टाइम अटेम्प्ट कर चुका है। कहीं ना कहीं ये ट्रेंड लाइन बहुत ही कमजोर हो चुका है। तो कल कहीं ना कहीं इसमें हमें एक वीकनेस देखने के लिए मिल सकता है। अगर इसके नीचे ये ब्रेकडाउन करता है तब आपको फिर से इसमें एक शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, एक अच्छा मूव देखने के लिए मिल सकता है कल इसमें हमारा शॉर्ट सेल पोजीशन में। तो कल इसमें हमारा लेवल हो जाएगा शॉर्ट सेल पोजीशन में 242 से नीचे। फर्स्ट टारगेट 240 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 238 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 244 का रखेंगे। अगर ट्रेडर कल इसके नीचे ये ब्रेकडाउन करके निकलता है तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना के चलना है। तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा सेकेंड intraday स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स कल के लिए हमारा थर्ड स्टॉक। कल के लिए ट्रेडर्स हमारा थर्ड स्टॉक हो जाएगा भारती एयरटेल की तरफ से। इसको भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है, जो कि यहाँ पे फर्स्ट में देख सकते हैं एक symmetrical triangle kind of pattern formation कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रेंड लाइन आया है, जो कि ये मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस की तरह ये अटेम्प्ट भी कर चुका है। देख सकते हैं फर्स्ट टाइम, सेकेंड टाइम यहाँ पे कंसोलिडेशन किया है। और ट्रेडर इसमें देखे तो यहाँ पे देख सकते हैं एक लंबे टाइम से यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन किया है, जो कि ये मल्टीपल टाइम सपोर्ट की तरह फॉलो कर चुका है। यहाँ पे देखिए कंसोलिडेशन भी कर चुका है, यहाँ पे कंसोलिडेशन करने के बाद फिर से मूव दिखाया है, यहाँ पे भी कंसोलिडेशन किया है, फिर यहाँ पे भी रिटेस्ट किया है। अगर ट्रेडर कल चांस है यहाँ से अगर बाउंस बैक करके अगर ये भी ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे एक बाइंग पोजीशन बनाना है।
अगर ये कल ब्रेकआउट करता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1056 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट 1060 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 1064 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1052 का रखेंगे। अगर ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर्स ये ब्रेकआउट नहीं कर पाता और इसमें वीकनेस देखने के लिए मिलता है और ये ट्रेंड लाइन के नीचे कैंडल क्लोज करता है एक बेरिश, तब आपको उसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1045 से नीचे। फर्स्ट टारगेट 1040 का रखेंगे, सेकंड टारगेट 1035 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1050 का रखेंगे। अगर ट्रेडर इसके नीचे ये ब्रेकडाउन करके निकलता है तब आपको कल इसमें शॉर्ट सेल पोजीशन बना सकते हैं। तो इसमें कल के लिए हमारा दोनों साइड का लेवल रहेगा, तो कल के लिए हमारा ये थर्ड इंटरडे स्टॉक हो जाएगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। तो बात कर लेते हैं ट्रेडर्स कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक। कल के लिए हमारा फोर्थ स्टॉक हो जाएगा ल्यूपिन की तरफ से। इसको भी ट्रेडर्स 15 मिनट के टाइम फ्रेम में देखें तो यहाँ पे भी एक अच्छा खासा पैटर्न बनता हुआ देखने के लिए मिल रहा है। पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक टेन लाइन आया है जो कि ये मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस की तरह ये फॉलो कर चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट टाइम रिटेस्ट किया है, फिर यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे रिटेस्ट किया और एक फेक ब्रेकआउट देखने को मिला, फिर यहाँ पे रिटेस्ट किया है। और ट्रेडर आप नीचे जो एक हॉरिजॉन्टल टाइप का एक सपोर्ट देख रहे हैं जो कि यहाँ पे भी मल्टीपल टाइम यहाँ रिटेस्ट कर चुका है सपोर्ट की तरह फॉलो करके। यहाँ पे देखिए ब्रेकआउट करने के बाद यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेशन करने के बाद यहाँ अप साइड का मूव दिखाया है। फिर यहाँ पे देख सकते हैं कंसोलिडेशन करके अगर चांस है फिर से यहाँ सपोर्ट के बाद फिर से अगर ब्रेक मूव दिखाता है अप साइड और ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको उस केस में बाइंग पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1390 से ऊपर। फर्स्ट टारगेट 1394 का रखेंगे, सेकेंड टारगेट 1398 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1386 का रखेंगे। अगर ये कल ब्रेकआउट करके ऊपर निकलता है तब आपको यहाँ पे बाइंग पोजीशन बनाना है। अगर ट्रेडर ये ब्रेकआउट नहीं करता और ये हॉरिजॉन्टल सपोर्ट देख रहे हैं, अगर इसके नीचे ब्रेकडाउन करेगा एक बेरिश कैंडल यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, तब आपको उस केस में शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है, जिसमें हमारा लेवल हो जाएगा 1375 से नीचे। फर्स्ट टारगेट 1371 का रखेंगे, सेकेंड टारगेट 1367 का रखेंगे और इसमें स्टॉप लॉस 1379 का रखेंगे। अगर ये ब्रेकडाउन करता है तब आपको कल शॉर्ट सेल पोजीशन बनाना है। तो कल इसमें हमारा दोनों साइड के लिए लेवल होगा, तो कल के लिए ट्रेडर्स ये हमारा फोर्थ स्टॉक होगा, तो कल आप इसे जरूर टैग करें। और ट्रेडर्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं और टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो वहां भी जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।